सुहागरात के लिए तड़प रहे पति को इसलिए पत्नी ने एक महीने तक तड़पाया कि उसको अपनी पुरानी रंजिश निकालनी थी या फिर पत्नी को कुछ अपने पति को सबक सिखाना था। आखिर क्या था यहाँ पे मामला, पूरी जानकारी यहाँ पर लेने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Brain Demand चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक शादी होती है और शादी होने के बाद नई नवेली दुल्हन घर के अंदर आती है। शाम को सुहागरात जैसे होती है, पति उसके पास जाता है तो अपने पति से कहती है कि अगर कोई लड़का एक लड़की को उसकी बिना मर्जी के छुए या उसके साथ कुछ गंदा काम करे तो क्या यह बलात्कार नहीं होगा? तो वह जो लड़का होता है वह उसकी भावना को समझ जाता है और उससे कहता है, ठीक है, मैं तुमसे कुछ भी नहीं कहूँगा, तुम आराम से सो। और उसके बाद वह बाहर निकल जाता है। दोस्तों, असलियत में यह कहानी क्या है? रामेंद्र नाम का एक लड़का होता है जिसकी शादी हुई है सुमन नाम की लड़की से। सुमन दुल्हन बनकर अपने ससुराल आती है पति के साथ और सुहागरात पर पत्नी पति से झगड़ा करना चाहती है, इसीलिए पति से कहती है कि तुम मुझे हाथ लगाओगे तो क्या यह बलात्कार नहीं होगा, जिससे कि पति उससे लड़े, झगड़ा हो इनके बीच में और फिर उसके बाद जो पत्नी है उसका मंसूबा कामयाब हो जाए। लेकिन पति चुप सो जाता है, कोई झगड़ा यहाँ पर नहीं होता है। अब सुबह का टाइम होता है तो सुबह का टाइम जैसे होता है तो पत्नी ना ही उठती है, अपने बिस्तर पर पड़ी रहती है और जो सास होती है वही चाय बनाती है और चाय बनाकर अपनी बहू को पिला देती है कि बेटी खड़ी हो जाओ, बैठी हो जाओ, नहा धो लो और कुछ पूजा आरती कर लो। लेकिन बहू को तो ना सास अच्छी लग रही थी, ना ही उसका पति अच्छा लग रहा था, वह तो किसी और ही मूड में थी। वह आराम से चाय पीकर फिर से बिस्तर पर सो जाती है और जो पति था वह जॉब पर चला जाता है और जो पति जॉब पर जाने के बाद जो सास होती है वह पूरे घर का काम करती है, छोटे मोटे जो काम होते हैं, बर्तन मांजना, रोटी वगैरह बनाना और भी बहुत सारे काम होते हैं, झाड़ू पोछा लगाना। लेकिन बहू आराम से बेड पर सोती रहती है। दोस्तों, यहाँ पर पति को एक डायरी लिखने की आदत थी, वह हर रोज़ शाम को डायरी लिखा करता। अब यहाँ पर जो बहू होती है, दिन में सास काम धंधे में लगी रहती है और बहू अपनी स्कूटी को लेकर के बाजार की तरफ निकल जाया करती है और सही शाम को आया करती है वापस लौटकर जब उसके पति के आने का समय हो रहा होता है। लेकिन अभी भी ना सास उससे कुछ कह रही थी और ना ही पति उससे कुछ कह रहा था, यानी कि यहाँ पर पत्नी की मनमानी खूब अच्छे से जोरों से चल रही थी। दोस्तों, अब क्या होता है, धीरे धीरे कुछ समय गुजरता है तो एक दिन बहू ने सास के सामने बैठी हुई थी और सास ने खाना बनाया, बहू के सामने परोस दिया, लेकिन खाने में थोड़ा सा नमक ज़्यादा था तो बहू ने सास के ऊपर हाथ उठा दिया। अब दोस्तों, यहाँ पर सास बड़ी घबरा रही थी कि मेरा बेटा अब इसके साथ क्या करेगा। शाम को बेटा आता है, बताती तो है लेकिन कहती है बेटा इससे कुछ मत कहना। वह आराम से अंदर लेटी हुई थी, फ़ोन चलाती रहती है, दिन में स्कूटी पर घूमती है। बेटा अंदर जाता है और उसको एक थप्पड़ मार देता है और कहता है कि अगर मेरे माँ बाप की तरफ इस तरह से देखा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। यानी कि बेटा जो होता है, यानी कि जो पति होता है, पहली बार उसने ऐसा काम किया था जो पत्नी के ऊपर हाथ उठाना पड़ा, वरना वह उसकी सारी चीज़ों को झेल रहा था।
अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, जो लड़की होती है रोज़ रोज़ वह स्कूटी से कहाँ जाया करती थी, वह अपने प्रेमी से मिलने के लिए जाया करती थी, जिससे वह शादी से पहले प्यार करती थी। और अब वह जब हाथ उठा दिया जाता है उसके पति के द्वारा तो अपने पति को गमार बोला करती है और अपने प्रेमी से फ़ोन करती है कि आज तो गमार ने मेरे ऊपर हाथ भी उठा दिया, और स्कूटी लेकर अपने प्रेमी के पास पहुँच जाती है और प्रेमी से कहती है कि तुमने तो कहा था हम भाग चलेंगे, लेकिन अब तक तुम भागे क्यों नहीं। प्रेमी कहता है कि भागकर घर बसाना पड़ता है, उसके लिए गहने जेवर पैसे रुपये की ज़रूरत होती है, तुम तो कुछ लेकर ही नहीं आई और हम तुम्हारे साथ भाग भी चलेंगे तो घर कैसे बसाएंगे। तो प्रेमिका कहती है कि तुम क्या पैसों से प्यार करते हो। तो यहाँ पर जो, जो प्रेमी होता है वह कहता है कि तुम वैसे तो मुझे हाथ भी नहीं लगाने देती, पैसों से प्यार नहीं करता, मैं घर बसाना चाहता हूँ। लेकिन लड़की कहती है कि तुम्हें हाथ में इसलिए नहीं लगाने देती, तुम मुझसे शादी कर लो, मेरी मांग में सिंदूर भर दो और तुम जो चाहे मेरे साथ कर सकते हो, लेकिन उससे पहले मैं तुम्हारे साथ संबंध नहीं बनाऊंगी। दोस्तों उसके बाद प्रेमी कहता है कि ठीक है चलो आज रात को हम भाग चलते हैं और फलाने होटल में मैं तुम्हें मिलूंगा और तुम घर से सारे गहने जेवर और पैसा रुपया सारे लेकर वहाँ से फरार हो जाना और हम दोनों भाग चलते हैं। अब पत्नी बड़े ही मूड में स्कूटी को लेकर अपने घर पहुंचती है, ना ही किसी से बात करती है, अपने कमरे में घुस जाती है और रात होने का इंतज़ार कर रही थी। जैसे रात होती है तो उसका पति भी आता है। पति को डायरी लिखने की ज़रूरत थी, रोज़ लिखा करता था, आदत थी। तो वह पत्नी से कहता है कि मेरी डायरी को अंदर से दे दो या फिर दरवाज़ा खोलो, लेकिन पत्नी दरवाज़ा नहीं खोलती है और म्यूजिक सिस्टम को ज़ोर से चला देती है। उसके बाद पति कहता है कि बेड के गद्दे के नीचे चाबी रखी है, अलमारी को खोलो और उसमें से मेरी डायरी को दे दो, लेकिन वह उसको कुछ नहीं देती, ना ही उसे बात करती है, लेकिन खुद उस अलमारी को खोलती है क्योंकि वहाँ से उसको गहने जेवर लेकर फरार जो होना था। और गहने जेवर उस लड़की के पिता ने अपने दामाद को दे रखे थे, उनके दामाद के हवाले कर रखा था दोस्तों, जिससे कि लड़की उन गहने जेवरों को लेकर भाग न जाए। वह अलमारी खोलती है, उसमें गहने जेवर बहुत सारे पैसे रखे हुए थे जो दहेज में मिले थे, ढाई तीन लाख रुपए, और जो गाड़ी मिली थी उसके भी कागजात थे, और कागजात जो गाड़ी के थे वह सारे के सारे लड़की के नाम पर थे। लड़की के पिता ने उसका एटीएम कार्ड और बैंक की कॉपी छीन रखी थी, वह बैंक की कॉपी और एटीएम कार्ड भी वहीं पर रखे हुए थे और बहुत सारे पैसे और जेवर गहने थे। तो वह खुश हो जाती है कि अब तो इनको लेकर मैं फरार हो जाऊंगी, लेकिन वह डायरी पर उसकी नज़र पड़ती है तो वह डायरी को पढ़ने बैठ जाती है जिसमें उसका पति लिखा करता था। तो डायरी में स्पष्ट लिखा हुआ था कि मैंने तुमसे शादी क्यों की, एक बार मेरी मम्मी बीमार थी और उसको खून की ज़रूरत थी तो तुम्हारे पिता ने मेरी माँ को खून दिया, कहीं भी खून मिल नहीं रहा था और मेरी माँ की जान बचाई थी, तो इसका मेरे ऊपर बहुत बड़ा एहसान था। तुम्हारे पिता ने मेरे पास गुजारिश की कि मेरी बेटी है, तुम उससे शादी कर लो, वह किसी दूसरे लड़के के प्रेम जाल में फंसी हुई है, और जबकि तुम्हें नहीं बताया होगा तुम्हारे पिता ने, और तुम्हारे पिता को तुम्हारे बारे में सारा कुछ पता था। तुम्हारे पिता ने तुम्हारे प्यार के बारे में खोजबीन निकाली तो तुम्हारा जो प्यार है, जो तुम्हें बुलाता है बार बार, वह बहुत सारी लड़कियों को धोखा दे चुका था। इसलिए उस पिता ने मेरे से गुजारिश की कि मेरी बेटी गलत रास्ते पर जा रही है और जिस लड़के से वह प्यार करती है वह बहुत ही कमीना है, घटिया किस्म का है, पैसे लेकर फरार हो जाएगा, बेटी को छोड़ जाएगा आधे रास्ते में। तो तुम मेरी बेटी से शादी कर लो और बेटी का जितना भी सामान है यह मैं तुम्हारे हवाले कर देता हूँ, और तुम चाहो तो अपने पास रखना, तुम चाहो तो मेरी बेटी को दे देना, अब तुम्हारे हवाले है। तो इसलिए मैंने तुमसे शादी की है। यह बात उस डायरी में उसके पति ने लिखी हुई थी। और मैं तुम्हारे पति का एहसान मानता हूँ कि मेरी माँ की जान बचाई, इसलिए हम तुमसे कुछ नहीं कह रहे थे और इसलिए हम तुमको रखने की कोशिश कर रहे थे। दोस्तों, यह बात सुनकर पत्नी का दिल पिघल जाता है और उस टाइम तो वह सो जाती है। सुबह वह जल्दी उठती है, पूरे घर का काम करती है। सास कहती है कि भाई इसको क्या हो गया, पति जॉब पर जा चुका था। उसके बाद वह खाना बनाती है और अपनी सास से कहती है कि माँ जी स्कूटी पर बैठी है। उधर उसका जो प्रेमी है वो रात भर फ़ोन करता रहा, लेकिन उसने फ़ोन नहीं उठाया क्योंकि वह होटल में इंतज़ार कर रहा था। सुबह भी वह फ़ोन कर रहा था, सुबह भी उसने नहीं उठाया। खाना बना करके सास से कहा आप स्कूटी पर बैठिए, और स्कूटी को ले गई अपने पति के ऑफिस और वहाँ जा कर के पति के सामने टिफ़िन रख देती है। सारा स्टाफ देखने लगता है तो स्टाफ से वह कहती है कि मैं इनकी पत्नी हूँ। तो और लोग कहते हैं अब तक तो हमने देखा नहीं। तो पत्नी कहती है अब तक मैं वनवास में थी, आज मैं वनवास से वापस घर आई हूँ, और अपने पति से लिपट कर रोने लगती है और कहती है अब ऑफिस में कि अब हम एक महीने के लिए हनीमून पर जाएंगे। पति कहता है कि यहाँ पर बहुत काम है, तुम क्या कह रही हो? लेकिन पत्नी कह देती है नहीं, अब हम एक महीने के लिए हनीमून पर जाएंगे। तो अपने पति के साथ खुशी खुशी हनीमून पर चली जाती है और उनका घर अच्छे से बस जाता है। तो दोस्तों, जीवन में कई बार गलतियां हो जाती हैं, उनको सुधारना बहुत ज़रूरी होता है। अगर सुधारेंगे नहीं तो जीवन बर्बाद हो जाता है। आपको यह घटना कैसी लगी अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगला पूरा मैं जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें। जय हिंद, जय भारत।